हेलो स्टुडेंज क्या हाली चाला है एक बार फिर से आप लोग का गुडविल एडुकेर के अर्लेन प्लेटफॉर्ण पे स्वागत करता हूं कैसे बच्चे कैसा चलना आपका पढ़ाई लिखाई अच्छा चलना है चलिए बहुत सुन्दर तो सबसे पहले आज का जो क्लास है बच्चे आज के क्लास में हम सुरू करने जा रहे हैं डिजॉलूसन और पार्टनर सी फर्म डिजॉल्व होगा जब पार्टनर सी फर्म बंद होगा ये चेप्टर हम पढ़ने जा रहे हैं और सबसे पहले इस चेप्टर का एक दो ब्लस पॉइंट आपको बताता हूं कि आपने पिछले चाल चेप्टर कि फंडामेंटल चेंज इन पीएसार एडमीशन और रिटार्मेंट में कुछ पढ़ा हो या ना पढ़ा हो फिर भी ये चेप्टर आपको समझ में आएगा इस चेप्टर का यही खासियत है कि पिछला चेप्टर आपने अगर पढ़ा है तो बहुत अचे समझ में आएगा और नहीं पढ़ा है तो भी अच्छे से समझ में आएगा गना क्योंकि इस चेप्टर में सब को बस बेचना है फर्म बंदो रहा है सारा सामान बेचना है और जिन जिन लोगों से पैसा लिया गया है उनको लोटाना है यही इस चैप्टर का में काम है चैप्टर बहुत इजी है कि अक्सर मैं देखताथा कि जब मैं engagement पढ़ाता हूं तो कोई बच्चा कहın रहा है सर मेरा admission झुटा हुआ है मैं Misra में question मना रहे हैं जब मैं admission पहला रहा था तो कोई बच्चा कह रहा थाaling Sai सर मेरा फंडामेंटल जुटा हुआ है मुझे कोश्रम ना रहे है लिए आप से रिक्वेस्ट करेंगे जब मैं डिजॉलूसन पढ़ा रहा हूं तो आप पिछले चप्टर नहीं बनाएंगे जो चप्टर पढ़ा रहा हूं इसी कोश्रम नाएंगे समझ में भी आएगा समझ म समझ में आएगा चलिए शुरू कलते हैं बिना देर के वे बच्चे जैसा कि आपको थमनिल दिखना है डिजॉलूसन और पार्टनर सी फर्म का मतलब क्या होता है कि जब पार्टनर सी फर्म बंद हो जाएगा फर्म बंद हो जाएगा और जानते कोई भी फर्म बंद होता है तो क्या होता है कि फर्म में जो भी एसेट से सारा एसेट सिल कर दिया जाएगा जिन जिन लोगों से फर्म ने मनी बौरो किया था चाहे वो कोई आउटसाइडर हो बैंक हो पार्टनर हो सब का पैसा रिटर्न कर दिया जाएगा यही इस चेप्टर का में काम है ठीक है चलिए बिना देर के हुए चेप्टर को शुरू करते हैं सबसे पहले है कि सर आज के क्लास में कौन-कौन सा टॉपिक discussion किया जाएगा जैसा कि हर lecture में मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ आज के lecture में मैं क्या discuss करूँगा तो आज के क्लास का topic रहेगा difference between dissolution of partnership and dissolution of partnership firm यह देखो difference between dissolution of partnership इन दोनों के बीच में क्या difference है मेरे chapter का नाम है Dissolution of Partnership Firm not Dissolution of Partnership तो इन दोनों के ठर्म के बीच में क्या difference है हम एक वे डिसकस करेंगे दूसरा settlement of accounts on Dissolution के टाइम में books of account का settlement कैसे करते हैं किसको पहले पैसा दते हैं किसको बाद पैसा दते हैं यह परहेंगे difference between firm's debt and private debt firm debt और private debt में क्या difference है यह परहेंगे and accounting procedure on Dissolution of firm जब partner सी firm dissolve होगा तो क्या-क्या accounting procedure करते हैं उसके sequence क्या है आज के class में हम discuss यह करेंगे mostly जो आज का class है यह theory class है और इस theory को अच्छे समझेगा क्योंकि theory समझ में आएगा तब ही numerical समझ में आएगा ठीक ना इसलिए अच्छे से पढ़िएगा इधर बिना ध्यान बटकाए हुए आपका ध्यान आज के class पे होना चाहिए चलिए शुरू करते हैं शुरू करने से पहले सबसे पहले आपसे request करेंगे कि सबसे पहले session को एक like कीजिए सबसे पहले आज के session को आप लोग like करिए तब शुरू करने जा रहे हैं देख लिजे किये हैं या नहीं किये हैं कर दिए गूद देखिए सबसे पहला टॉबिक जो था डिफ्रेंस बिट्विन डिजॉलूशन ओप पार्टनर्शीप और डिजॉलूशन ओपार्टनर्शीप फर्म में क्या डिफ्रेंस है आज की क्लास में हम ये पढ़ेंगे कि देखी सबसे पहले हैं मीनिंग के बेसिस पे मीनिंग के बेसिस पे कि दिजालूस़ों और पार्टनर्शीप और डिजालूस़ों और पार्टनर्सीप फर्मे क्या difference है बच्चे इन difference के सबसे पहले एक दो पॉइंट में अपने साइच से बता देता हूं ताकि आपके दिमाग में आ जाए कि दुनों को भी चैप्टर से पहले जो चैप्टर आपने पढ़ा था फंदमेंटल को छोड़के चेंज इन प्रोफिट सेरिंग एशियो एडमीशन ओफ पार्टनर रिटायर्मेंट ओफ पार्टनर देथ ओपार्टनर यह जो भी चैप्टर आपने इस चैप्टर से पहले पढ़ा था वो था डिजॉलूशन ओफ पार्टनर्षीप ठेक है इससे पहले जो भी चेप्टर पढ़े थे चेंज इन पी एसार एडमीशन रिटार्मेंट देथ अब बाटनर वो था डिजॉलूशन आफ पार्टनर्सीप जिसमें फर्म बंद नहीं हो रहा था बस पार्टनर्स के बीच में रिश्यो चेंज हो रहा था एग्रिमेंट चेंज हो रहा था फर्म का रिकंस्ट्रक्शन हो रहा था थाना बट अब जो चेप्टर पढ़ने जा रहे हो this is डिजोलूसन ओपार्टनर सी फर्म यहाँ पे फर्म बंद हो रहा है यहाँ पे फर्म बंद हो रहा है फर्म के सारे एसेट्स को सिल करेंगे और जिन जिन लोगों से लोन लिया गया है सबका लोगों को वापस करेंगे ठीक है? चलिए तो चप्टर को सुरू करते है Meaning डिजोलूसन ओपार्टनर सीब में है इट रेफरस टू चेंज इन एग्जिस्टिंग एग्रिमेंट बिट्विन दा पार्टनर सीब फर्म कॉंटिन इस बिजनेर्स डिजोलूसन ओपार्टनर सीब में क्या होता है चेंज इन एग्जिस्टिंग एग्रिमेंट कि पहले सी जो एग्रिमेंट चल रहा है पार्टनर सीब बिच में वो एग्रिमेंट चेंज होता है और नया एग्रिमेंट बनता है फंट इस बिजनस फर्म अपना बिजनस कॉंटीव रन करता है इसमें जब फर्म मंद होगा इट मिंस विजनस अन्हें सभी जो रहा है फेला के लिएपिश्णर पार्टनर्शीब मे बस पार्टनर्स के बीच में एग्जिस्टिंग एग्रीमेंट चेंज औराता फर्म है टाम नहीं और आदा चेंज इन्प्रीचार तर्मीड़ाइड निवेड फॉल्मुड डियूंड siogha तो it means firm का closure होगा, firm ही बंद होगा. Next, continuation of business. अब सवाल है कि क्या desolution of partnership में firm continues रहता है? हाँ, desolution of partnership में firm continue चलते रहता है, बट desolution of partnership firm बाले में firm का end हो जाता है, firm ही बंद हो जाता है. सारे assets को बेच देते हैं, सारा loan repay कर देते हैं, owner का capital वापस कर देते हैं, firm का board हटा रहते हैं, और जोला लेते हैं घर कियों चल देते हैं, क्योंकि firm ही बंद हो गया है. ठीक है? Next, economic relationship. Economic relationship between the partners continues. चलते रहता है, बस change हो जाता है relationship, बट चलते रहता है. और यहाँ पे economic relationship end हो जाता है, कोई economic relationship नहीं, फर्मी ही बंद. Closure of books of account, बच्चे, resolution of partnership में, पिछले वाले chapter सब में, books of account close नहीं करते थे, बट इसमें, सारे books of account को close कर देंगे, सारे assets को sell कर देंगे, सारे loan का repayment कर देंगे, जो ही loan का repayment किये थे, books of account close हो गया. ठीक है? Settlement of Assets and Liabilities, पिछले chapter में क्या कर रहे थे आप? Assets को Revalu कर रहे थे, Liabilities को Reassess कर रहे थे, and gain or loss on revaluation is distributed among the partners in their old profit sharing issue, और जो भी gain या loss होता था, वो old profit sharing issue में distribute कर थे, बट यहां पे Revaluation नहीं करना है, Realization करना है, Assets are sold and Liabilities are paid off and balanced if any distributed among the partners. याद होगा, पिछले chapter में आप बनाते थे Revaluation account, और इस chapter में आप बनाओगे Realization account, क्या बनाओगे? Realization account, कैसे बनता है, आगे बताएंगे, ठीक ना, पिछले chapter में आप इन चारों chapter में आप बनाएथे Revaluation account, और Dissolution of Partnership Firm के ताइम में बनाओगे Realization account, कैसे बनाएंगे? आगे बताएंगे. In fact, Dissolution of Partnership does not necessarily mean Dissolution of Partnership Firm. बच्छे जब Dissolution of Partnership हो, जब ratio change हो, नए पार्टनर्स का admission और retirement हो, इसका मतलब यह नहीं कि फर्म बंद हो रहा है. बच्छे जब Dissolution of Partnership Firm होगा, इसमें दोनों हो गिया, फर्म बंद होगा, तो आपस का relationship भी तो end हो गए. Court intervention, क्या court का intervention के वेशिस पे? There is no intervention by the court. Dissolution of Partnership क्या होता है? Generally mutual agreement से होता है, court का intervention नहीं होता है. But Dissolution of Partnership Firm में, में और में नोट. Court intervention, मतलब कि फर्म can dissolve either without the intervention of the court or by the order of court, मतलब दोनों हो सकते हैं, बिना court के intervention से और court के intervention से, आगे डिसक्स करेंगे. ठीक है? एक बार कोई बच्चे इसका screen shot में क्या लेगा चाहते हो, तो बच्चे आप screen shot ले लो. चलिए, done? Okay, good. Next, Dissolution of Partnership. The partnership is deemed to be, the partnership is deemed to be, have been dissolved in the following cases. बच्चे, Dissolution of Partnership, partnership कब-कब dissolve हो सकता है? पहला है, in case of change in profit-searing ratio among the existing partners, जब partners के बीच में जो लोग पहले से हैं, उनके बीच में जब ratio change होगा, तो partnership dissolve हो गया. हम Dissolution of Partnership फर्म नहीं बोल लहे हैं, Dissolution of Partnership बोल लहे हैं, फर्म बंद नहीं हो रहा है, partnership का termination हो रहा है, नया agreement फिर से बनेगा. तो partnership का termination कब-कब हो सकता है? जब partners के बीच में profit-searing ratio change होगा, जब कोई नए partners का admission होगा, जब किसी partner का retirement होगा, जब किसी partner का देथ होगा, जब किसी partner का expulsion होगा, जिसके किसी को अगर फर्म से जब अधस्ति निकाल दिया गया, तो उस case में भी partnership का पुरणा agreement terminate कर जाएगा जब कोई partner insolvent होगा और जब partnership जितने time period के लिए बना था, वो time period expired हो जाएगा, यह सारे cases है, जो पिछले chapters में आपने परहा था, वो था resolution of partnership, it means, change in profit-searing ratio case में, admission के case में, retirement के case में, death के case में, expulsion के case में, जब कोई partner insolvent हो जाए, और जब partnership firm जितने time period के लिए बना था, वो time period पूरा हो जाए, तो यह cases है, आपके resolution of partnership firm के, sorry, sorry, partnership के, ah, resolution of partnership के cases है, तो आप इसको note करना चाहते हो, तो you may note it, note कर लीजिए, हो गया, done, okay. नेक्स्ट है, डिजॉलूशन ओपार्टनर्सी फर्म, डिजॉलूशन ओपार्टनर्सी फर्म, कैसे कैसे होता है, एक है, without the intervention of court, जब court का intervention नहीं हो, और दूसरा है, by the order of court, एक है, जब court का intervention नहीं हो, तो बच्चे, जब court का intervention नहीं होगा, उस case में क्या है, चार तरह से उसकते हैं, by mutual agreement, जो कि section 40 में कहा गया है, Indian Partnership Act 1932 के section 40 में कहा गया है, कि सारे पार्टनर्स जैसे mutual agreement, agreement के थुरू आपस में partnership में आये थे, एक है, पहला है, mutual agreement से, आपसी सहमती से, दूसरा है, compulsory disolution, compulsory disolution जो है, ये section 41 में कहा गया है, Indian Partnership 1932 के, और compulsory disolution में एक point आपको मैं बता दता हूँ, कि जब firm जो है, ये unlawful हो जाए, जब firm unlawful हो जाए, तो उस case में compulsory disolution होगा, जब firm unlawful हो जाए, तो उस case में compulsory disolution होगा, कि partner सी firm को बंद करना पड़ेगा, जैसे कोई चीज कभी legal होता है, कभी सरकार उसको illegal कह दे, तो जब illegal हो गया, तो आपको firm को बंद करना पड़ेगा, on happening of an event, section 42 में कहा गया है, इसका मतलब ये है, कि जब कोई event का happening हो जाए, इसमें ये भी हो सकता है, कि जब किसी का देथ हो जाए, जब partner, सारे partners insolvent हो जाए, ठीका है, जितने time period के लिए firm बना था, वो time period पूरा हो जाए, तो इस case में firm dissolve हो सकता है, और एक है by notice, कोई भी एक partners notice देके, पार्टनर्सीप फर्म बंद कर सकता है, लेकिन notice वाला जब होगा, तो वहाँ पे partnership at will होना चाहिए, पहलेते हैं न, types of partnership firm में, class element में partnership at will, जब अपने एक चाहर जब तक चल लहा है, चलते रहेगा, तो अगर partnership का type, partnership at will है, तो कोई भी partner notice देके firm को close कर सकता है, ठीक है, यह था without intervention of court, इसमें court का intervention नहीं हो रहा है, और एक है by the order of court, जब court का intervention होगा, तो court का intervention कब होगा, जब court को लगेगा, कि no chance of profit, except losses, जब firm को लगेगा, कि profit का कोई chance नहीं है, जब firm को लगेगा, profit का कोई chance नहीं है loss के सीवा, तो कर देगा firm, court कर देगा, बंद कर दीजे, court कर देगा, बंद कर दीजे, ठीक है, तो यहाँ पर court का intervention होगा, तो यह note कर लिजे, done, और इसमें एक point और लिख सकते हो, when a partner has become unsound mind, जब कोई partner unsound mind हो गया, unsound mind का मतलब होता है, दिमाग उसका संतुलित नहीं है, तो वो भी wrong decision ले सकता है, इसलिए, court कहता है, भीया, firm को बंद कर दो, ठीक न, तो यह आपका हो गया, dissolution of partnership firm के modes, without the intervention of court, और by the intervention of court, you may take it as key in short, or you want to note, note it. next, settlement of accounts on dissolution, settlement of accounts on dissolution, जब firm बंद होगा, तो books of account का settlement कैसे करेंगे, sir, किसको पहले पैसा देंगे, किसको बाद में पैसा देंगे, इसका sequence क्या है, यह बता देजिए, देखिए, बचे, जब firm बंद होगा, तो सबसे पहले क्या करेंगे, अधिन के, firm बंद होता है, तो सारे assets, जो भी assets होते हैं, उसको realized करते हैं, क्या करते हैं, realized करते हैं, realized का मतलब होता है, converted into cash, converted into cash, कि जब firm बंद होगा, तो सारे assets को cash में convert करेंगे, जितने भी assets है, land है, building है, machine है, furniture है, कोशन मा दिया रहेगा, कौन सा assets, कितने में भी का है फर्म बन होगा तो सारे एसेट कैसे में convert करेंगे afternoon conversion जब पैसा आजाएगा तो हम क्या करेंगे liabilities को पे करेंगे liabilities pay करेंगे तो यहाँ पर पहले है कि assets जब realize हो गया तो first of all after realization of assets liabilities पे करेंगे, तो first of all, outside debt of the firm will be paid, सबसे पहले liabilities जो पे करेंगे, उसमें कौन सा liabilities पे करेंगे, outside liabilities, जो sequence रहेगा, वो रहेगा liabilities पे करेंगे, outside, जो external loan है, outside liabilities पे करेंगे, सबसे पहले, ठीक न, that is, external loan, external loan का मतलब हो गया, जैसे bank loan हो गया, creditor हो गया, bank overdraft हो गया, ठीक है, जो भी outside liabilities होगा, first of all, वो पे करेंगे, ध्यान रखना है, outside liabilities है, partners loan नहीं आता है, चाहे आप partners के relative से लोन लिये हो, वो external में आएगा, bank loan हो, ठीक है, bank loan हो, creditor हो, bank overdraft हो, bills payable हो, bills payable हो, यह सब outside liabilities बाता है, तो first of all, outside liabilities will be paid, इसके बाद, पहला pay हो गया, out of the remaining amount, अब outside liabilities पे करने के बाद जो पैसा बचा, loan advance by partner will be paid off, उसके बाद, outside liabilities के बाद, second number पे रहेगा, partners loan पे करेंगे, क्या पे करेंगे, partners loan, ठीक है, और एक बात बता दूँ आपको, कि resolution में ध्यान देखना है, कि मानलो A, B, C अगर partner है, तो message A loan रहेगा, मतलब A की wife loan दी है, तो वो external liabilities बाएगा, outside loan में, और miss A, miss B partner है, उस case में Mr. A loan, A का husband जो loan दिया है, वो external बाएगा, मतलब कि अगर male partner है, तो उसकी wife का loan external में जाएगा, female partner है, तो उसके husband का loan external में जाएगा, इस बात को ध्यान दखना है, ठीक ना, यहाँ पर EMS सोचेगा कि एचाँ उसकी wife दिये और partner की wife दिये तो internal में जाएगा, नहीं, partner की wife partner नहीं है, वो external में जाएगा, ठीक ना, partner का loan अलग से internal का part है, but partners का कोई भी relative loan दे, that is external, ठीक है, इस बात को ध्यान दखना है, तो पहले outside loan पे कर दिये, external liabilities पे कर दिये, external liabilities के payment के बाद कि partner ने जो loan दिया, वो पे कर देंगे, ठीक ना, thereafter, the balance of the partner's capital will be returned, इसके बाद जो partner's का capital है, सारे adjustment के बाद, वो return कर देंगे partner capital, if some amount remains, इसके बाद भी अगर कुछ पैसा बसता है, will be divided among the partners in their profit sharing ratio, एक बात यहाँ रखना, इसके बाद कुछ पैसा बचेगा, partners में profit sharing ratio में बाट देना, लेकिन यहाँ पे ध्यान रखना, कि इस chapter में आपको old ratio, gaining ratio, new ratio, sacrificing ratio का लोचार नहीं है, जो ratio दिया रहेगा question में, उसी में बाट ना, ratio नहीं दिया है, एक बाद इसको recall कर दे, जब फर्म बंद होगा, तो सबसे पहले सारे assets को बेचोगे, बेच के जो पैसा आएगा, उससे क्या करोगे, सबसे पहले external liabilities पे करोगे, external मतलब होता है, कि जो outsider loan है, partners capital, partners loan को छोड़के, partners capital, partners loan को छोड़के, बाहरी लोगों से जो loan लिया गया है, creditor है, bank loan है, bills payable है, अगर partner loan दिया है, बेच के लिया है, बेच के लिया है, then partners loan दिख रहा है, then partners loan पे करोगे, partners loan के payment के बाद, then partners capital का payment करोगे, after all adjustment, after that, अगर कुछ पैसा बच रहा है, profit sharing issue में, बात दो, these will be the steps for the settlement of low accounts on dissolution, you may take a screenshot, or wants to note, note it, हो गया, done, okay, next, difference between firm debt and private debt, अब सवाल है बच्चे, कि firm debt और private debt में क्या difference है, difference between firm debt and private debt, दोनों में क्या difference है, चलिए, देखते हैं, firm debt का मतलब है, ऐसा loan जो firm ने लिया है, business ने लिया है, और private debt का मतलब है, ऐसा loan जो कोई partner individually लिया है, तो firm debt और private debt में क्या difference है, meaning, meaning, firm debt में है, कि firm debt refers to debt payable by the firm to outsider, firm debt refers to, firm debt refers to debts payable by the firm to outsider, firm debt का मतलब क्या है, private debt refers to the debt payable by the partner to his personal capacity, मतलब कि कोई private debt का मतलब है, partner अपने personally लिया है, personal capacity से pay करेगा, who is liable, for firm debt, all partners are liable, firm के debt के लिए सारे partner liable है, क्योंकि firm में सारे partner को combined room से firm काते हैं, तो सारे partner liable है, jointly firm debt के लिए, but for private debt, only concerned partner is liable, जिसने लिया है, वही liable है, application of firm's property, अब सवाल है कि firm का property का apply कैसे होगा, तो firm's property is applied first of all towards the payment of firm debt, देखो, firm का जो property है, इसको सबसे पहले firm के debt को पे करने के लिए यूज किया जाएगा, इसके बाद private debt में है कि concerned partners share in access of firm's property over firm debt can be applied towards the payment of his private debt, अगर माल लो कि कोई भी partner का sale, जो है firm के debt से अगर जादा है, ऐसा बच रहा है, तू उसका private debt में use हो सकता है firm का property, अगर नहीं होगा, application of private property, private property में कहा रहा है कि surplus of partner's private property over his private debt, देखो, यहाँ पे धियान देखना है कि अगर उसका private property, उसके private debt से जादा है, can be applied towards payment of firm debt, तब उसके अगर एक्सेस वाले से firm का debt pay हो सकता है, बत यहां पे है, 1 सबर प्राइवेट झालो सिंपल से बात आप दिमंग में प्राइबट मतलब जो बिजदसे ने लून लिया है और बिजनस्में लून लिया है तो उसके लिएट केb private dip मतलब कोई partner अगर personally अपने नाम पे लोन लिया है वो private dip है अब private dip में वही partner liable रहेगा जिसने लोन लिया है वही liable रहेगा ठीक है नोट कर लेजिए इसको कि गइसे हैं नेक्स्ट है अकाउंटिंग प्रोशीजर ओन डिज्वलूशन ओपाटनर्सी फर्म बंचे जब पाटनर्सी फर्म डिजॉल्व हो गा तो अकाउंटिंग प्रोशीजर क्या होगा क्या क्या प्रोपर सिक्वेंस है जब फर्म डिजॉल्व होगा तो अकाउंस बनाने का, तो in order to close the books of the firm, डिजॉलूशन, the following accounts be opened in the order given below, जब फर्म बन्द होगा, तो कुछ इस तरह से बनाएंगे, सबसे पहले बनाएंगे, realization account, realization account क्या होता है, जैसे आप न, पिछले जब्टर में बनाता थे न, करना है पहला काम और दूसरा जो भी लाइबिलिटीज रहेगा कौन सा लाइबिलिटीज एक्सटर्नल आउटसाइडर लोल इस लैबिलिटीज का पेमेंट कर्ना है और इसके बाद जो profit या loss आएगा वो partners में क्या करना है? Distribute करना है profit selling ratio में. यहाँ पर profit selling ratio में. यहाँ पर old ratio new ratio का लोचा नहीं रहेगा. जब आप पर realization account मनाऊगे बच्चे तो उसमें सारे assets को sell करने का काम करोगे. जो भी external library जाएगा उसका payment करोगे. जो भी इस दोनों के बाद balancing से profit या loss आएगा वो partners में बाट होगे. ठीक है? डिटेल में next lecture बताएंगे आपको पूरा realization account कैसे नाते हैं. आज थोड़ साइस tip के बारे में थोड़ थोड़ समझाना है, ठीक ना? ये काम रहेगा realization में. इसके लोन बाई firm, तू partner अगर firm ने लोन लिया है partner से, तो firm ने लोन लिया है partner से, तो firm उसके लोन का क्या करेगा? अलग से loan account मनाएगा और उसके loan का repayment कर देगा. याद अखना कि partners loan realization में नहीं आएगा. पार्टनर्स ने लोन चाहे दिया हो चाहे लिया हो वो रियलाइशन में नहीं आएगा क्योंकि रियलाइशन में बस आता है external loan, relation बसाता है external loan, next, loan by partner to firm, partner ने loan लिया है firm से, इसका भी अलग से account बनाएंगे, ठीक है, partners capital account, जैसे partners capital आप पिछले chapter से बनाते थे, admission में, retirement में, दिथ में, same partners capital वैसे ही बनेगा, सब कुछ same रहेगा, बस एक अंतर आएगा, कि पिछले chapter में, partners capital जब बनाते थे, बच्चे, पिछले chapter में, जब partners capital बनाते थे, तो वहाँ पे, माल लो, कि पिछले chapter में, जब आप partners capital बनाते थे, तो उस case में, यहाँ पे, two balance cd लिखते थे, यादना, इस chapter में, cd नहीं लिखेंगे, क्योंकि फर्मबंद हो रहा है, फर्मबंद हो रहा है, तो उस partner को pay करिएगा, तो two bank लिखिएगा, final adjustment करके, जो आएग cd लिखते थे, इस chapter में cd नहीं लिखे, two bank को, कि सब partner को pay कर दिये, अब किसी कोई balance नहीं बचा, भया, आपका capital का सारा हिसाब किताब हो गया, आप लोग, और साब भी partners के बीच में, जो economic relationship था, वो end हो जाएगा, अब partner नहीं रह गए, ठीक, तो two bank ध्यान रगना, कि partners capital सब कुछ वैसे ही बनेगा, बस cd लिख के two bank, क्योंकि इसके बाद balance रखना ही नहीं है, क्यों नहीं रखना है sir, क्योंकि balance बनना ही नहीं है, क्योंकि firm बचा ही नहीं, तो balance sheet में कहां से कुछ बचेगा, इस chapter में balance sheet नहीं बनना है, खुश हो गए ना, next, last में इसके बाद एक मनाना होता है cash और bank account, या तो cash या तो bank, इसमें ये account मनाते हैं किसके लिए, accuracy जानने के लिए, accuracy के लिए, अगर cash account का दोनों side totaling match कर गया, तो हम assume करते हैं कि मेरा answer सही है उपर का, यही accuracy कि सब कुछ सही हो गया, कुछ बचा, नहीं, नहीं मिला, तो मिलती है, ढूंडो अब क्या नहीं मिला, है ना, ओके, तो accounting के जो procedure है, एक वार हम recall कर दे, कि सबसे पहले बनाएंगे, realization account, realization account, सबसे पहले बनाने के बाद, loan by firm, to partner, अगर firm, loan by firm, firm ने लोन दिया है partner को, या partner ने लोन लिया है firm से, ये account बनेगा, partners capital और cash or bank, ये account बनेगा, total, टोटल आपको 5 account generally relation में बनता है, realization, partners loan, partners loan, partners capital और cash or bank account, cash या bank को एक बनाओगे, अगर cash बना रहे हो, तो अगर balance में bank balance है, तो bank balance है, तो cash convert कर लो, और अगर bank बना रहे हो, तो cash extra है, bank में जमा कल दो, कोई एक बनाओगे, ठीक ना, accuracy के लिए, तो इस तरह से, next lecture में हम इसको details म बताएंगे, realization क्या होता है, partners loan, partners capital, details में बताएंगे, उसके बाद हम एक question करेंगे, full-fledged का, इन सबते based, तो accounts ने details में परोगे, तभी बनेगा, इस shortcut में हम एक question में परोगे, तो से कोई भाइदा नहीं है, ऐसा परो, कि पूरी chapter अच्छे से समझ में आए, ठीक है, तो, कैस बताएंगे, बच्चे आज एक लास, comment में बचावर बताईएगा आप लोग, ठीक है ना, और अब मैं तुहार सा आपको बता दू, गुट्वी लेटुकेर के offline center के वारे में, गुट्वी लेटुकेर एक pure commerce coaching है, जो वारा नसी में है, गुट्वी लेटुकेर का offline center का address है, 74 रविदास गेट, बिसाइड लंका थाना वारा नसी, वारा नसी में लंका पे, आप बेच्चु के नजदिक लंका पे आएंगे, तो रविदास गेट है, रविदास गेट के अंदर जाएंगे, सौमीटर बाद लंका थाना है, थाना के जिस्ट मगल में, main road पे गुट्व गुट्विल एटुकेर के ऑफलाइन सेंटर में जोईन करना चाहते है, आप हमारे ऑफलाइन सेंटर पे विजिट करिए, या स्क्रीन पे दिये हुए नमर पे आप हमें कॉल या वार्ट्विल एटुकेर में, ऑफलाइन में किसी स्कोर्स की पढ़ाई होती है, 11th and 12th कॉमर का सभी बोर का पढ़ाई होता है, चाहिए CVSC बोर हो, State बोर हो, ICC बोर हो, बट मीडियम इंग्लिस, मीडियम इंग्लिस, CUT जो एक्जाम है, BHU, DU, AU में के लिए इंटरेंस, CUT का प्रिपरिशन होता है, B.com and M.com इंटरेंस के लिए, कोई बच्चे को अगर B.com या M.com का सब्सक्राइबस, CUT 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 का झालो!